आज हम घर के सिंपल मसालों से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी arbi ki sabji बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tasty Veg Food पर। arbi ki sabji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम अरबी ली है और अरबी को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इस अरबी को उबलते हुए पानी में डालेंगे, साथ ही इसमें आधा चम्मच नमक भी डालेंगे। अब हम अरबी को ढककर 10 मिनट के लिए पका लेंगे। अरबी को हमें 50 टू 60% तक पकाना है, इसे पूरी तरह से गलाना नहीं है। जब तक अरबी पक रही है, हम सब्जी के लिए मसाला पीसकर तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इन्हें कट करके मिक्सर के जार में ऐड करेंगे। अब इसमें एक एक इंच के दो अदरक के टुकड़े डालेंगे। अब इसमें लगभग 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, 3 हरी मिर्च, एक बड़े साइज़ का कट किया हुआ टमाटर और थोड़ा हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इसका ढक्कन लगाकर इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। देखिए मसाला पिस चुका है, हम इसे साइड में रख देंगे। अब एक बाउल में 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है पर अगर इसे डालेंगे तो कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसमें 2 चुटकी हींग ऐड करेंगे और थोड़ा पानी डालकर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे भी साइड में रख देंगे। देखिए अब अरबी को उबलते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेंगे। देखिए ये आसानी से कट हो रही है। हमें अरबी को बस इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसे निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। अरबी के थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसके छिलकों को उतार लेंगे। अब हम अरबी को इस तरह से मोटी-मोटी स्लाइसेस में कट कर लेंगे। देखिए मैंने सारी अरबी को कट कर लिया है। अब हम कढ़ाई में थोड़ा oil लेंगे और oil को अच्छे से गर्म होने देंगे। oil के अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें कट की हुई अरबी डालेंगे और इन्हें कुछ-कुछ देर में चलाते हुए इन पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। देखिए अब अरबी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में आधा चम्मच जीरा और एक Tej Patta डालेंगे। अब जीरा को अच्छे से चटकने तक भून लेंगे। जीरा के भुन जाने के बाद इसमें एक स्मॉल साइज़ का बारीक कट किया हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को 15 से 20 सेकंड के लिए भून लेंगे। प्याज के भुन जाने के बाद इसमें पिसा हुआ मसाला ऐड करेंगे। अब इस मसाले को चलाते हुए हम लगभग 3 मिनट तक भून लेंगे।
देखिए, अब इसे भुनते हुए लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। अब साइड से थोड़ा-थोड़ा ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब इसमें बनाया हुआ सूखे मसालों का पेस्ट ऐड करेंगे। अब हम इसे चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। देखिए, अब इसे पकाते हुए मुझे लगभग चार मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें आधा गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे। ये पानी मैंने उसी जार में डाल कर लिया है जिसमें हमने मसालों को पीसा था। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसे ढककर मसालों को लगभग पाँच से छः मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। इससे मसाले बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे और सारा ऑयल रिलीज़ कर देंगे। हम बीच में एक से दो बार इसका ढक्कन हटाकर इसे चला देंगे ताकि मसाले नीचे से चिपके नहीं। देखिए, अब मसाले को पकते हुए लगभग छः मिनट हो चुके हैं। देखिए, अब मसाला जो है अच्छे से पक चुका है, इसने सारा ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। साथ ही एक गिलास पानी भी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। देखिए, अब ग्रेवी में अच्छा सा उबाल आ चुका है। अब हम इसमें फ्राई की हुई अरबी ऐड करेंगे। इसे मिक्स करेंगे और इसे ढककर लगभग सात से आठ मिनट तक और पका लेंगे। देखिए, अब इसे पकते हुए लगभग आठ मिनट हो चुके हैं। अब सब्जी पक चुकी है और अरबी भी अच्छे से गल गई है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये सब्जी ठंडा होने के बाद और ज़्यादा थिक हो जाती है, तो आप इसकी कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए, अब अरबी की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे रोटी, पराठा या राइस के साथ खाएं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है।